ओपिनियन पॉल हिंदुस्तान में कही दिनों से बताया जा रहा है कॉंग्रेस इस गेटिंग 400 इंडिया देश की एकुणामी मनमहान सिंग की सरकार 8.4 पे लेके गई थी तो देश के प्रधानमत्री देश की एकुणामी 3.0 2.0 इस थरह कोविड नाइटिन में तो जीरो तो आप एंडेट पसंट रहूल गांदी आप इरानी को किसी भी तरह से हरा रहा है कुछ विकास नहीं आज सारे धर्मों के साथ सारे जातियों के साथ नफरत है और बेरोजगारी फाल चुकी है और इंक्रीजिंग आफ रेट जो है हर चीजों के रेट तो कैसे महेंगाई म को हैं जाने के लिए डर रहत हैं कि 303 पारलीमेंटरियन उनके रखने के बाहुशक देश के प्रदान मंत्री पारलमेंट में मनिपूर के विश्याई पे उपर बात नहीं करें पार थे शथती सेवन शेकंड से बाहर नावर नोट एस आफन आवर थाटी सेवन थाफन सेट स फ्लैंकिस के बारे में बात करना ये कोई फिल्मिस टार की एक्टिंग ने होती है तो फ्लैंकिस स्मती रानी सब जानती है स्टूडेंट लेवल में स्मती रानी के बारे में मैं बोलना नहीं चाहता हो बट शीज एंटर तो वह उस्मती इरानी जो है अग्टर थी फ्लाइग किसक्ति आप बहुत कुछ जानती है है मैं सीक Kazi जो किसानों की जमिन जल चुकी है किसानों को गोली से मारा गया है दो हजार ऑनीस में तो उसके बाद स्मतिरानी एलेक्षन जूच चुकी है तो फ्लैंक इस तो क्या है इट इस वेरी कारवाई करेंगी क्या लगता है कारवाई कि तर्फ अगर कारवाई करने के बाद में सद्धिता बाहल क्या शीज गोईंग टू एनिहाओ 2024 में शीज गोईंग टू लूज दा अमेथी तो आज पार्लेमेंट में आप दिंबर था टो आप महला नहीं होते ना अगर महला होती तो वह किस नंबर आफ वेराइड़िस में वह सो मेरी टाइप सफ किस होते हैं तो वह किस तरह का रहता है हम बता सकते हैं विताउट एनी शेमलेस यौर माइफेंड यौर माइडियर फेंड यौर माइब ब्रदर दो हजार अथाविस तो छोड़ दो प्रस्ताव की बात दो हजार चोबिस में आप अभी ओपिनियन पोल हिंदुस्तान में कही दिनों से बताया जा रहा है ने कॉंग्रेस इस गेटिंग फोर हंड़ेड लिए इंडिया इंडिया इस गेटिंग फाइंडेड पार्लेमेंट यर्यंस मैजोरिटी कैसा ये बी बताता हूं देश के प्रधान मंद्री को सौ पार्लेमेंट यर्यंकी मेजोरिटी बता रहा है और तो फिप्टी-3 में फायर दर्ज हुआ तो कुछ फरक नहीं पड़ता है आप किसी लिए फायर दर्ज हुई मुख्यविशय वह है तो करेप्शन 50% तो 50% करेप्शन का एक्जामपूल आपको करना तक का एक्जामपूल मैं देता हो 40% करेप्शन सरकार भारतिय जन्ता पार्ठी के 40% की करेप्शन सरकार बोली गई है जितना अगर 40% करेप्शन अगर दिया सरकार भारतिय जन्ता पार्ठी को तभी आपका जो काम है वो काम सक्सेस्पूल होगा और आपका जो लोन पास होगा तो लोन का पैसा भी आपको मिल जाएगा अगर आपको ट्रासपर होना है ट्रासपर भी आप 40% कमिशन देने के बाद में होता इस तरह का आप देखा गया करनाट के लोगों के पास यह तो देश के प्रधानमंत्री के बाते सिर्फ हवा में हवा में बाते छोड़ते देश कोविट 19 में बोले फॉस्ट फॉस्ट वें जैसा हो गया पंद्रा दिन का देश गया पच्ट वनिस साल देश पीछे चले गया बताएं देखिए देश पंद्रा साल पीछे गया बोलें फिर आप देश की एकोनामी बोल रहें कि वर्ल में वह पांचवा नंबर है देश का अभी अभी तीने फ्यू डेस में तीसरा नंबर हो जायागा देश में बोलते तो यह उनके बातों में कोई वैल्यू नहीं है बोलने की पात्ति यह है बातों की कोई वैल्यू नहीं है देख चंद्रायंट्वा देख क्यारेंट्व नेससरी फेलूर हो गया है कम्यूनिकेशन तूट चुका है नहीं नहीं कम्यूनिकेशन तूट चुका है तो आभी बोल रहें चंद्रायंटी सौथ पहले जो पोल में लैंड होने जा रहा है क्या विकास है बताओ देश की एकोनामी देखिए देश की एकोनामी मनमहान सिंग की सरकार 8.4 पे लेके गई थी तो देश के प्रधानमंत्री देश की एकोनामी 3.0 2.0 इस तरह कोविड-19 में तो कुछ भी कास नहीं आज सारे धर्मों के साथ सारे जातियों के साथ नफरत है और बेरोजगारी फाइल चुकी है और वह इंक्रीजिंग अफ रेट जो है हर चीजों के रेट तो कैसे महेंगाई महेंगाई मैंड बन गया है दैश के प्रधानमंत्री और किसी भी चीज को सरस प्रफू का रेट देखा गया असी रुपे डजन केला देखा गया कभी आप देखें तर साल में आज कमरेश पाटी सुई से विदेश में कुछ नहीं डगा सुई से लेके आज एरो प्लेन हेलीकाप्टर हर चीज अपनी इस देश में आपन तयार कर रहे हैं इतना बाब द आज डिजिटल सिस्टम आपन यूज कर रहे हैं प्योज्टी से रहे हां इंगलिश में नहीं पोलना हैं तो टीवे में हर चीजग आपन देखना देख रहे हैं तो यह क्या है यह टेकनोलेजी देश के प्रदानमंत्री का खाब नहीं था देश के प्रदानमंत्री का खाब जैसा आप 1973 में इस दिल्ली में थे तो उसके बाद में 80 से लेके आप 90-2000 तक आप गायब हो चुके हैं 2001 में एलेक्शन लडने के लिए गुजरात आ चुके है 2001 में चैलेंज के राउल गांधी को अमेटी आई आप चिनाओ लड़के दिखाई ए अमीथी में स्मति इरानी जी जो हार रहे हैं 2024 में शीज गॉइंड टो लूज एलेक्शन 100 पसंट इडिज रहूल गांदी का चैलेंज है आज वाइनाड में जैसा चार लाग चिल्लर वोटों से जीते हैं स्मति इरानी को तो आप हवा में तीर मार रहे हैं रहूल गांदी से लड़ेंगे तो अस्मर्ति इरानी किसी भी हालत से हार रही है यह तो चालेंज है स्मर्ति रानी तो क्या है कंप्लीड भारतिय जन्तापाटी अभी 303 पार्लेमेंटेरियन है उनका कहीं आड्रस भी देखा नहीं गया आपको दिखेंगे मोदी साहब आमिश्या और अपने एक्स हो मिनिस्टर एक्स डिफेंस मिनिस्टर प्रजेंट सिता रामन ऐसे थोड़ में फीड करके जीद पता रहे हैं इस पर किसी भी पार्लेमेंटेरियन का रियल विनिंग है नहीं 2012 में यह मैं चैलेंज के साथ कहता हूं कि उनको आप देश अगर अपना कितनी वह कितना बुलंदी पर जाता था कि दियार नोट एबल टू लिफ्टिंग दाइंडिया देखो इड़ी शेमफूल मनिपूर के ऊपर तो बात करना चाहिए ना जो देश के प्रधानमंत्री पार्लेमेंट में जाने के लिए डर रहत हैं कि 303 पार्लेमेंटेरियन उनके रखने के बाव जोड़ी देश के प्रधानमंत्री पार्लेमेंट में मनिपूर के विशय पे ओपर बात नहीं करें, पार्लेमेंट के बाहर 37 seconds वो भी not a one hour, not a half an hour, 37 seconds पार्लेमेंट के बाहर बात करें मनिपूर के विशाय के ओपर, मनिपूर तो तीन महेने से जल रहा है, it is very shameful to the India, it is shameful to the महारतिया जनता पाटी, RSS, किसी भी चीज के मनिपूर के ओपर कोई किसी तरह की बात नहीं हुई, नहीं डिसकॉस हुई हुई